Hello friends, welcome to GK study. तो आज की इस सीरीज़ में हम शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर वन को, जो कि हम हिमाचल जीके सीरीज़ की शुरुआत कर रहे हैं और इसका नाम हमने रखा है जीरो टू हीरो, यानी कि बेसिक से लेकर आपको जो है वो एडवांस लेवल की hp gk करवाई जाएगी, जो कि आपको यूट्यूब पर मिलेगी। और सभी HPPSC के एग्जाम्स के लिए आपको पता ही होगा कि थर्टी क्वेश्चंस जो हैं वो मिनिमम आपके पूछे जाएंगे, यानी कि थर्टी ही पूछे जाएंगे पेपर वन की अगर बात करें। और पेपर टू के बारे में अभी जो है वो क्लैरिटी नहीं है, हो सकता है कि पेपर टू में भी कुछ hp gk के क्वेश्चंस जो है वो इंक्लूड किए जाएं। बट अगर थर्टी को भी हम यहाँ पर क्वेश्चन मानकर चलें तो एक बहुत बड़ा नंबर है, थर्टी नंबर के लिए आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा और सारी जीके जो है वो पढ़नी पड़ेगी। तो ऐसे में ये सीरीज आपकी हेल्प करेगी कि क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको पढ़ने हैं, तो डिटेल आपको पहले कवर करवाई जाएगी, उसी के साथ उसी वीडियो में जो है वो आपको MCQs उसी से रिलेटेड जो है वो प्रैक्टिस करवाए जाएंगे, ताकि एग्जाम में आपको कोई भी दिक्कत जो है वो यहाँ पर आपको उस दिक्कत का सामना ना करना पड़े, ना ही वो दिक्कत आए। तो ये सीरीज आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। हर चीज़ को डिटेल में बताया जाएगा, कोई भी आलतू फालतू इन्फॉर्मेशन आपके साथ जो है वो शेयर नहीं की जाएगी, ठीक है। और जीरो टू हीरो है तो आप अगर बिल्कुल आपका क्लियर नहीं है बेसिक वगैरह तो भी आप इस सीरीज़ को फॉलो कर सकते हो, अगर आपने तैयारी कर ली है तो भी आप इस सीरीज़ को जो है वो फॉलो कर सकते हो। तो आज जो है वो चैप्टर वन हम डिस्कस करेंगे और इसके खत्म होने के बाद जो है वो हम MCQs को जो है वो इसी वीडियो में प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है जी। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हिमाचल प्रदेश का मैप आपको याद होना जरूरी है। बाकी अगर आप वीडियोस को देखते चलोगे तो आपको समझ आएगा कि मैप आपको जो है वो खुद खुद ब खुद जो है वो याद हो जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से आपके सामने मैप आता रहेगा तो आपके दिमाग में जो है वो छपता जाएगा। सबसे पहले अगर बात करें, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में कौन कौन से राज्य स्थित हैं। तो यहां पर अगर हम इसको डिवाइड कर लें, देखिए ये पड़ता है आपका पूर्व पड़ता है, ठीक है, ये पड़ता है आपका पश्चिम, पूर्व पश्चिम, और ये पड़ता है आपका ऊपर की तरफ उत्तर, और ये पड़ता है आपका दक्षिण, ठीक है। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये आपका ईस्ट हो गया, ये आपका वेस्ट हो गया, ये आपका नॉर्थ हो गया और ये आपका साउथ हो गया। तो कई बार क्या होता है, मैचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कि पूर्व में क्या है, ठीक है, पश्चिम में क्या है, उत्तर में क्या है और दक्षिण में क्या है। तो अगर सबसे पहले अगर बात करें यहाँ पर पूर्व की, तो पूर्व में जैसे आप देख रहे होंगे मैप के थ्रू, तो ये पड़ता है आपका चाइना, ठीक है, चाइना या फिर आप तिब्बत बोल सकते हैं, जो कि पड़ता है हिमाचल प्रदेश के पूर्व में। एक चीज और याद रखिएगा कि जब भी आप हिमाचल प्रदेश की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो किसी भी बुक से कर रहे हो, तो मैप को जरूर यूज कीजिए, ठीक है। इसका रीजन क्या है वो मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। वैसे मैप के थ्रू बहुत सारी चीजें जो हैं वो अच्छे से याद हो जाती है। तो पूरब में क्या पड़ता है, चाइना पड़ता है। दक्षिण में क्या पड़ता है, दक्षिण में आप देखोगे ये आपका हरियाणा पड़ रहा है और यहाँ पर दक्षिण में जो सिरमौर है उसकी सीमा जो है वो उत्तर प्रदेश के साथ भी लगती है। तो यहाँ पर दो चीजें पड़ती है आपकी, हरियाणा प्लस आपका जो है वो यूपी पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, ये कहां पर पड़ते हैं, ये आपके दक्षिण में पड़ते हैं।
और अगर आप यहां पर देखोगे तो ये जो आपकी दक्षिण पूर्व दिशा है, ठीक है, बीच वाली, यानी कि दक्षिण और पूर्व, जो ये पूर्व है और ये दक्षिण है, इसकी जो बीच में दिशा पड़ती है वहां पर आपका जो है वो उत्तराखंड पड़ता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि उत्तराखंड कहां पड़ता है तो वो आपका दक्षिण पूर्व में पड़ता है। बात करें अगर उत्तर की, उत्तर में पड़ता है आपका जम्मू कश्मीर, ठीक है, तो जे एंड के उत्तर में पड़ता है। पश्चिम में आपका जो है वो पंजाब पड़ता है, ठीक है, तो पंजाब आपका पश्चिम में पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको याद रखनी है, ठीक है। पश्चिम में पंजाब, पूर्व में जो है वो चाइना या तिब्बत आप बोल सकते हो, दक्षिण में हरियाणा और उत्तर प्रदेश, उत्तर में जम्मू कश्मीर और दक्षिण पूर्व में उत्तराखंड। तो ये सारी चीज़ें आपको सबसे पहले क्लियर होनी जो है वो ज़रूरी है। और I hope ये आपको पहले से क्लियर होंगी, क्योंकि अगर आप हिमाचल प्रदेश की तैयारी कर रहे हो तो ये बेसिक सी चीज़ें आपको जो है वो पता होनी ज़रूरी है, ठीक है जी। नेक्स्ट है आपका इंपॉर्टेंट कि सबसे पहले हिमाचल प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, तो पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर जो है वो हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल है, ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार। और उसी के अनुसार अगर हिमाचल प्रदेश की जो है वो जनसंख्या की बात करें तो अड़सठ लाख छप्पन हजार पाँच सौ नौ जो है वो हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या है। ये किसके अकॉर्डिंग है? ये आपकी 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग है। अच्छा देखिए, हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो अगर इसका ये पूछ लिया जाए कि ये भारत के क्षेत्रफल का कितना है, तो ये भारत के क्षेत्रफल का जो है वो 1.7% है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। और यही सेम केस अगर जनसंख्या के बारे में पूछा जाए कि जनसंख्या जो है वो भारत की जनसंख्या का कितना परसेंट है, तो वो होगा आपका 0.59%, ठीक है जी। ये आपका दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये दोनों बेसिक चीज़ें भी आपको पता होगी कि भाई जो एरिया है यानी कि क्षेत्रफल जो है वो कितना है, पचपन हज़ार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। पॉपुलेशन कितनी है, अड़सठ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ नौ। वन पॉइंट सेवन परसेंट जो है वो भारत की क्षेत्रफल का है, हिमाचल का क्षेत्रफल, और 0.59 जो है वो जनसंख्या है भारत की जनसंख्या की। एक और चीज़ क्या है इंपॉर्टेंट कि हिमाचल की जो सीमाएं हैं यानी कि जो बाउंड्रीज है वो 1170 किलोमीटर लंबी है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और हिमाचल प्रदेश की अगर आपसे चौड़ाई पूछ ली जाए तो 270 किलोमीटर है। वैसे ये पूछी नहीं जाएगी बट फिर भी आपको जो है वो नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। तो ये तो थे कुछ बेसिक पॉइंट आपको कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व में क्या है, पश्चिम में क्या है, उत्तर में क्या है, दक्षिण में क्या है, क्षेत्रफल कितना है, जनसंख्या कितनी है, कितना परसेंटेज है, जो कि आपको टिप्स पर जो है वो पता होने चाहिए। तो इसको मैं एक बार रब कर देता हूं। अच्छा, नेक्स्ट जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो है कि हिमाचल प्रदेश की बाउंड्रीज जो है दो तरीके से क्वेश्चन बनते हैं कि एक तो कौन से अदर स्टेट के साथ लगती है और दूसरा क्या बनता है कि हिमाचल प्रदेश के खुद के जिले की जो सीमा है वो कौन से दूसरे जिले के साथ लगती है। तो हम पहले स्टेट्स वाइज बात करेंगे। सबसे पहले यहां पर अगर चाइना को देखें, ठीक है, फर्स्ट नंबर पर अगर हम चाइना कर दें कि चाइना के साथ किस किस की लगती है, तो आप मैप के थ्रू देखोगे तो यहां पर सबसे पहले लिखा गया है किन्नौर, ठीक है, यहां पर देखिए टच हो रही है बाउंड्री किन्नौर के साथ और दूसरी बाउंड्री टच हो रही है आपकी लाहौल स्पीति के साथ। तो किस किस के साथ चाइना की सीमा लगती है? वो लगती है आपकी किन्नौर प्लस लाहौल एंड स्पीति के साथ। मैप के थ्रू देख लिया आपने अच्छे से, इसलिए मैं बोल रहा हूं बार बार कि मैप का जो है वो यूज आप किया कीजिए। ये हो गया चाइना, इसको अब जो है वो हम यहां पर रब कर देते हैं। फिर सेकंड नंबर जो आता है वो आता है आपका जम्मू कश्मीर का, ठीक है। उत्तर में क्या है, जम्मू कश्मीर है। तो जम्मू कश्मीर की यहां पर आप देखोगे तो चंबा को यहां पर टच कर रहा है, उसके बाद थोड़ा सा टच जो है वो यहां पर कर रहा है लाहौल स्पीति को, इस पॉइंट पर। अब बुक्स में क्या दिया गया है कि जम्मू कश्मीर जो है वो चंबा को भी, मतलब कि कांगड़ा को भी जो है वो टच करता है, बट आप यहां पर देखोगे ये बाउंड्रीज जो है वो यहां तक है, तो ये चंबा को और लाहौल स्पीति को टच करता है। तो इसलिए मैं बोल रहा था कि मैप जब भी आप जीके पढ़ें, क्योंकि गलती सभी से हो जाती है, कई बार मिसप्रिंट भी हो जाता है, तो मैप को जो है वो साथ लेकर चले। तो अगर सेकंड नंबर पर हम यहां पर बात करें जम्मू एंड कश्मीर की, तो जम्मू एंड कश्मीर किस किस को टच करता है, चंबा को आपका टच करता है, प्लस टच करता है लाहौल एंड स्पीति को। ये आपको क्लियरिटी हो गई। फिर बात करते हैं यहां पर उत्तराखंड की, ठीक है। उत्तराखंड कहां पर था, उत्तराखंड था आपका दक्षिण पूर्व में, ये वाले डायरेक्शन में। तो आप देखोगे तो ये सबसे पहले सिरमौर को टच कर रहा है इस साइड से, इस साइड से टच कर रहा है आपका शिमला को, और इस साइड से टच कर रहा है आपका किन्नौर को, ठीक है। तो उत्तराखंड अगर हम बात करें तो उत्तराखंड किस किस को टच करता है, उत्तराखंड टच करता है आपका किन्नौर को, प्लस आपका शिमला को टच करता है, उसके बाद टच करता है आपका सिरमौर को। तो ये तीन जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट जो है वो इससे टच होती है। चौथे नंबर पर अगर बात करें यहां पर हम हरियाणा की, तो इसको एक बार मैं यहां पर क्लियर कर देता हूं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो ये है आपका हरियाणा, तो यहां पर देखोगे आप सिरमौर को टच कर रहा है और यहां से बाउंड्री टच कर रही है सोलन को। तो हरियाणा जो है वो आपका सोलन प्लस सिरमौर को जो है वो टच करता है। ये आपको चीज़ समझ आ गई। अच्छा, हरियाणा के साथ फिर यहाँ पर यूपी भी देख लेते हैं, तो यूपी की सीमा एक ही के साथ लगती है, इस पॉइंट पे जो है वो थोड़ा सा टच करता है, वो है आपका सिरमौर, तो सिरमौर को टच करता है। अच्छा, फिर बात आती है यहाँ पर आपकी पंजाब की। तो पंजाब की यहाँ पर अगर आप देखोगे, ये है आपका पंजाब, तो ये यहाँ पर सोलन को टच करता है, यहाँ पर बिलासपुर को टच करता है, यहाँ पर ऊना को, यहाँ पर कांगड़ा को, और यहाँ से टच करता है आपका चंबा को। तो कितने हो गए टोटल? टोटल हो गए आपके पांच। पांच को टच करता है, किस किस को? सोलन को टच करता है, उसके बाद आपका बिलासपुर को टच करता है, उसके बाद करता है ऊना को, फिर आ गया आपका कांगड़ा आ गया, और फिर आ गया आपका चंबा। तो इतने जो आपकी डिस्ट्रिक्ट है, यानी कि पांच डिस्ट्रिक्ट को कौन टच करता है, ये आपका पंजाब करता है, ठीक है। और अगर आपसे पूछ ली जाए कि कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश की सबसे ज्यादा डिस्ट्रिक्ट को जो है वो टच करता है, तो आप यहां पर देख पाओगे कि पंजाब जो है वो सबसे ज्यादा डिस्ट्रिक्ट को जो है वो टच करता है, यानी कि उसका सही आंसर होगा आपका पंजाब। यहीं से जो है वो इसी डिफरेंट डिफरेंट तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। तो पंजाब जो है वो सबसे ज़्यादा सोलन, बिलासपुर, ऊना, कांगड़ा इनको टच करता है, बाकी जो है वो थोड़ी थोड़ी डिस्ट्रिक्ट की सीमाओं को जो है वो टच करते हैं।
तो इनसे जो है वो आपके क्वेश्चन बन सकते हैं मैचिंग वाले कि भाई चाइना, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हरियाणा, यूपी किन किन को टच करता है या इनमें से किस किस को जो है वो टच नहीं करता है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। तो एक तो हो गया ये वाला सेक्शन कि भाई जो आपके अदर स्टेट हैं वो किस किस को टच करते हैं। दूसरा सेक्शन क्या आता है कि कौन सा जिला जो है वो अन्य जिले की सीमाओं को टच करता है, इसको भी जो है हम एक बार देख लेते हैं। शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर सिरमौर से, ठीक है। सिरमौर से अगर बात करें तो सिरमौर से देखिए यहाँ पर पहला जो इसके साथ अटैच है वो है आपका ये वाला और सेकंड है ये वाला। तो सिरमौर की सीमाएं किस किस के साथ टच करती है? अगर हम सिरमौर की बात करें तो सिरमौर की करती हैं आपकी शिमला प्लस सोलन। मैप के थ्रू आपको याद रखना है, ज़्यादा आपको ये करने की जरूरत नहीं है कि रट्टेबाजी आपको जो है वो करनी है। सेकंड अगर बात करें यहाँ पर हम सोलन की, तो सोलन में एक ये हो गया, सेकंड ये हो गया, थर्ड ये हो गया, फोर्थ ये हो गया। देखिए यहाँ भी टच हो रही है, यहाँ पर भी टच हो रही है, ये भी टच हो रही है और ये भी टच हो रही है, ठीक है। वन टू थ्री फोर। तो सोलन को कितने जिले जो है वो टच करते हैं? चार जिले जो है वो सोलन को टच करते हैं। सोलन की बात करें तो चार जिले कौन कौन से हो गए भाई? एक तो आपका सिरमौर हो गया, प्लस दूसरा आपका शिमला हो गया, उसके बाद आपका एक हो गया मंडी और फिर हो गया आपका बिलासपुर। किसको टच करते हैं आपके? सोलन को टच करते हैं। सोलन हमने यहां पर सीख लिया। अब बारी आती है यहां पर शिमला की, ठीक है। शिमला की बारी आती है तो शिमला को ये टच करता है, सेकेंडली ये टच कर रहा है, थर्ड ये टच कर रहा है, फोर्थ ये टच कर रहा है और फिफ्थ जो है वो ये टच कर रहा है, ठीक है। तो शिमला को कितने जो है वो टच करते हैं? पांच जिले जो है वो टच करते हैं आपके सामने है, ठीक है। शिमला की अगर बात करें तो पांच है, कौन कौन से? सिरमौर है आपका, सिरमौर के साथ टच होती है सीमा, सोलन के साथ टच होती है सीमा, उसके बाद मंडी के साथ टच होती है सीमा, उसके बाद आपकी कुल्लू के साथ होती है और फिर आपकी जो है वो किन्नौर के साथ होती है। अब इसमें से क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं? क्वेश्चन आ सकता है आपका कि निम्नलिखित में से किस जिले के साथ जो है वो शिमला की शिमला जिले की सीमा जो है वो नहीं लगती है। ऑप्शन में चार तीन आपके पास जिनकी लगती है वो दे दिए जाएंगे और चौथा आपके पास चंबा या कांगड़ा डाल दिया जाएगा या इनमें से कोई भी, तो आपको जो है वो टिक करना है। तो ये कब कर पाओगे आप? ये तभी कर पाओगे जब आपको एग्जैक्टली पता होगा कि किसके साथ जो है वो कौन सी सीमा टच होती है। तो सिरमौर की हमने जान ली, ठीक है, उसके बाद हमने सोलन की जान ली, शिमला की जान ली, ठीक है। अब बात करते हैं यहां पर हम कुल्लू के बारे में, ठीक है। कुल्लू की अगर बात करें तो कुल्लू देखिए एक तो यहां पर अटैच होता है, फिर सेकेंडली यहां पर भी लग रहा है, थर्ड ये है, फोर्थ ये है और फिफ्थ ये है, ठीक है। चारों तरफ से घिरा हुआ है कुल्लू, तो कुल्लू की भी जो है वो आपकी पांच के साथ रखती है। कौन कौन से हो गए कुल्लू के? कुल्लू में कौन कौन से हो गए? कुल्लू में हो गए आपके कांगड़ा, ठीक है, फिर आपका लाहौल एंड स्पीति हो गया, फिर आपका किन्नौर हो गया, उसके बाद आपका शिमला हो गया और फिर हो गया आपका मंडी। कौन से लगते हैं कुल्लू में? कांगड़ा, लाहौल स्पीति, किन्नौर, शिमला और मंडी। यानी कि टोटल जो है वो पांच जिलों के साथ जो है वो कुल्लू जिले की सीमा लगती है। ऊपर भी जो है वो पांच थे, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो है वो चार थे और यहाँ पर जो है वो दो थे। फिर अगर बात करें नेक्स्ट की, नेक्स्ट कौन सा है आपका? नेक्स्ट है आपका किन्नौर, ठीक है। तो किन्नौर की अगर बात की जाए तो किन्नौर की फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीन जिलों के साथ जो है वो सीमा लगती है। कौन कौन से हो गए? ठीक है, किन्नौर की अगर बात करें तो किन्नौर की हो गई आपकी लाहौल एंड स्पीति, किन्नौर के साथ टच होता है, फिर आपका कुल्लू होता है टच, और उसके बाद जो है वो आपका शिमला टच होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो आपको सारे डिस्ट्रिक्ट जो है वो याद रखने हैं। तो किन्नौर तक हमने पढ़ लिया कि कौन कौन से टच होते हैं, इसको एक बार रब कर लेते हैं, ठीक है, किन्नौर हो गया। अब किन्नौर के बाद नंबर आता है लाहौल स्पीति का। लाहौल स्पीति आप यहाँ पर मैप में देखोगे तो एक तो ये भी लाहौल स्पीति के साथ टच हो रहा है, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया और चौथा ये हो गया। तो लाहौल स्पीति के साथ जो है वो चार की लगती है, ठीक है। लाहौल एंड स्पीति कौन कौन सी है? एक तो आपका किन्नौर टच हो रहा है, फिर आपका कुल्लू टच हो रहा है, फिर आपका कांगड़ा टच हो रहा है और उसके बाद आपका चंबा टच हो रहा है, ठीक है। तो ये चार आपके जो है वो लाहौल स्पीति के साथ लगते हैं। ये हो गया आपका लाहौल स्पीति के साथ। अब लाहौल स्पीति के बाद बात करें मंडी की, ठीक है, तो मंडी आपका यहाँ पर है और मंडी के साथ एक इसकी लगती है, सेकेंडली ये है, थर्ड आपका ये है, फोर्थ आपका ये है, फिफ्थ आपका ये है और सिक्स्थ आपका ये है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि मंडी के साथ जो है वो छह जिलों की सीमाएं लगती है, ठीक है, कितनी? छह जिलों की। तो मंडी के साथ कौन कौन सी, यहीं पर देख लीजिए, लिखूंगा नहीं मैं। कुल्लू है आपका, शिमला है, उसके बाद सोलन है आपका, बिलासपुर है, हमीरपुर है और यहाँ पर आपका कांगड़ा है। तो इतने जिलों की सीमा जो है वो मंडी के साथ लगती है। यहीं से आप जो है वो मैप के थ्रू याद रख सकते हो। उसके बाद बात करें अगर बिलासपुर की, तो ये बिलासपुर है आपका, तो एक ये हो गया, दो ये हो गया, तीन ये है, चौथा ये है। तो बिलासपुर के साथ जो है वो चार की लगती है। कौन कौन से हैं चार? आपका मंडी हो गया बिलासपुर के साथ जिसकी लगती है, फिर आपका सोलन हो गया, आपका हमीरपुर हो गया और ऊना हो गया। तो इसकी किसके साथ लगती है? बिलासपुर जिले के साथ जो है वो सीमा लगती है। उसके बाद बिलासपुर के बाद बात करें अगर ऊना की, तो ऊना की किसके साथ लगती है? हमीरपुर के साथ लगती है, कांगड़ा के साथ लगती है और थर्ड जो है वो बिलासपुर के साथ लगती है। तो तीन ही जिलों के साथ जो है वो आपकी ऊना की सीमा लगती है। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर हम हमीरपुर की, तो देखिए ये हमीरपुर है, तो एक, दो, तीन और चार, चार जिलों के साथ जो है वो हमीरपुर की सीमा लगती है, कांगड़ा, मंडी, बिलासपुर और ऊना।
अब बात करें यहाँ पर अगर कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की, तो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो फर्स्ट ये हो गया, सेकंड ये अटैच हो रहा है यहाँ से, ठीक है, उसके बाद थर्ड ये हो गया, फोर्थ ये हो गया, फिफ्थ ये हो गया और सिक्स्थ ये हो गया, ठीक है जी। तो कांगड़ा जिला की सीमाएं भी जो है वो छः के साथ लगती है, चंबा, लाहौल स्पीति, कुल्लू, मंडी, हमीरपुर और ऊना, यहाँ पर आपने देख ही लिया है। और उसके बाद बचता है आपका चंबा, ठीक है। चंबा की अगर बात करें तो फर्स्ट ये और सेकंड ये, ठीक है, कांगड़ा प्लस लाहौल स्पीति, ठीक है। तो कांगड़ा ये जो आपका चंबा है ये किस किस के साथ लगता है, ये लगता है आपका लाहौल एंड स्पीति प्लस आपका जो है वो कांगड़ा। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। दो दो वाले कई बार बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो मैप के थ्रू आपको ये पता होना जो है वो ज़रूरी है, ठीक है जी। तो अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि भाई सबसे ज़्यादा कौन सा जिला है जिसकी सीमा जो है वो अन्य जिलों के साथ लगती है, तो आपने क्या याद रखना है कि एक तो आपका मंडी हो गया जिसकी सीमा जो है वो छः के साथ लगती है अन्य जिलाओं जिलों के साथ, और दूसरा कौन सा हो गया, दूसरा हो गया आपका कांगड़ा जिसकी सीमा भी जो है वो छः जिलों के साथ लगती है। कौन कौन से हो गए आपके, कौन कौन से हो गए, वो हो गए आपके मंडी हो गया, ठीक है, मंडी इसकी छः के साथ लगती है, और दूसरा हो गया आपका कांगड़ा, इसकी भी छः के साथ लगती है। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपको याद रखने हैं। तो ये चीज़ अब तक आपको समझ आ गई होगी कि एक तो अदर स्टेट के साथ और दूसरा जो है वो आपका अप, इंटर डिस्ट्रिक्ट में जो है वो किस किस के साथ जो है वो कनेक्ट होती है। ये मैं बार बार आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इससे जो है वो मैच मेकिंग क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है हिमाचल प्रदेश के गठन के बारे में। देखिए हिमाचल प्रदेश का गठन जो है वो 15 अप्रैल, ये आपने बहुत बार सुना होगा, 15 अप्रैल 1948 को जो है वो हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया था। 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाया गया था, रियासतों को जो है वो आपस में मिलाया गया और जो है वो हिमाचल प्रदेश का गठन कर दिया गया, ठीक है। ये आपको पता ही होगा कि 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाया गया और हिमाचल प्रदेश का गठन जो है वो कर दिया गया। अच्छा, जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ तो हिमाचल प्रदेश में टोटल जो जिले बनाए गए थे वो थे आपके 4, ठीक है। कितने डिस्ट्रिक्ट थे? 4 डिस्ट्रिक्ट। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था तो हिमाचल प्रदेश में कितने डिस्ट्रिक्ट थे, वो थे आपके 4। कौन कौन से थे एक बार मैं आपको दिखा देता हूं। वो डिस्ट्रिक्ट थे आपके चंबा, ठीक है जी, फिर था महासू, उसके बाद मंडी, ठीक है, और फिर आपका सिरमौर। तो ये 4 डिस्ट्रिक्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश में, देखिए हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ आपका 15 अप्रैल 1948, 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया। उसके बाद 4 जिले बने थे, कौन कौन से, एक तो आपका चंबा हो गया, फिर आपका जो है वो मंडी हो गया, मंडी हो गया, फिर उसके बाद आपका महासू हो गया और फिर हो गया आपका सिरमौर। तो इन जो है वो 4 जिलों की स्टार्टिंग में जो है वो स्टैब्लिशमेंट की गई थी।
अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि जब ये चार जिले बने थे तो इनकी जो एरिया था, यानी कि जो हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल था वो कितना था? तो जो एरिया था वो था आपका सताईस हज़ार एक सौ उनहत्तर किलोमीटर स्क्वायर। अब ये कहीं कहीं पर अलग अलग जगह पर अलग तरीके से दिया गया है, कई जगह पर सताईस हज़ार अठारह किलोमीटर स्क्वायर भी दिया गया है, और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर मेंशन किया गया है पच्चीस हज़ार आठ सौ उनतालीस, ठीक है। तो ये अलग अलग डिबेटेबल हो जाता है कई बार, तो आपको याद रखना है सताईस हज़ार एक सौ उनहत्तर या फिर आपको सताईस हज़ार के आसपास जो है वो याद रखना है, ठीक है। ऑप्शन में अगर सताईस हज़ार वाला कोई ऑप्शन आता है तो आप उसको जो है वो टिक कर लीजिएगा। तो ये याद रखिएगा कि जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था तो हिमाचल प्रदेश में चार जिलों का निर्माण किया गया था। कौन कौन से, मैंने आपको बता दिए। एक तो था आपका चंबा, ठीक है, चंबा जिला, वो दूसरा था आपका मंडी जिला, उसके बाद आपका महासू था, और फिर था आपका सिरमौर, ठीक है। बिलासपुर क्या था? बिलासपुर जो है वो ग श्रेणी का राज्य था। बिलासपुर को आपको पता ही होगा, आगे चलकर जो है वो 1954 में 1 जुलाई को जो है वो हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया था। उससे पहले जो है वो ग श्रेणी का राज्य था, पार्ट सी का। तो इसको जो है वो हम आगे फर्दर डिस्कस करेंगे, बट जो फिलहाल है, फिलहाल के लिए क्या है कि आपको इतनी चीज़ें जो हैं वो याद रखनी है। अच्छा, एक और चीज़ है कि हिमाचल प्रदेश का जब गठन हुआ था तो हिमाचल प्रदेश जो है 1948 में गठन हुआ, तो तीन चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट याद रखनी है। 1948 से लेकर इक्यावन, ठीक है जी, उसके बाद 1951 से लेकर आपका 1956, ठीक है, उसके बाद 1956 से लेकर आपका 71, ठीक है जी, और 25 जनवरी 1971, ये आपको जो है वो पता होनी चाहिए क्योंकि इनसे जो है वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते थे। अच्छा, 1948 से लेकर अगर बात करें इक्यावन की, तो हिमाचल प्रदेश जो है वो मुख्य आयुक्त क्षेत्र था, मुख्य आयुक्त क्षेत्र, ठीक है जी। उसके बाद इक्यावन से लेकर छप्पन तक जो है वो हिमाचल प्रदेश ग श्रेणी यानी कि पार्ट सी का राज्य रहा, ठीक है, जिसको पार्ट सी बोलते हैं आपका, ठीक है जी। उसके बाद हिमाचल प्रदेश 1956 से लेकर इकहत्तर तक जो है वो यूटी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश रहा, और 25 जनवरी 1971 को हिमाचल को जो है वो पूर्ण राज्य का दर्जा जो है वो दिया गया। तो ये चार पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके पास जो है वो मैचिंग में आ सकते हैं कि 1948 से लेकर इक्यावन तक। देखिए 1948 में तो हिमाचल प्रदेश बना, गठन हुआ चार डिस्ट्रिक्ट के साथ, ठीक है। 1948 से इक्यावन तक मुख्य आयुक्त क्षेत्र था, उसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक ग श्रेणी का राज्य था, उसके बाद 1956 से लेकर इकहत्तर तक केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूटी था, और 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया, ठीक है। बाकी कौन कौन से जिले थे वो मैंने आपको यहां पर बता दिया। क्षेत्रफल याद रखिएगा कि क्षेत्रफल जो था वो आपका कितना था, वो था आपका सताईस हज़ार एक सौ उनहत्तर, मतलब सताईस हज़ार याद रखिएगा क्योंकि ये अलग अलग जगह पर अलग अलग दिया गया है। 15 अप्रैल 1948 को 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर जो है वो हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया था। चंबा, मंडी, महासू और सिरमौर जो है वो इसके जिले बनाए गए थे। मुख्य आयुक्त, दोबारा दोबारा मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपके दिमाग में छप जाए। 1948 से इक्यावन तक मुख्य आयुक्त, फिर इक्यावन से छप्पन तक ग श्रेणी का राज्य, छप्पन से इकहत्तर तक यूटी, और 25 जनवरी 1971 को पूर्ण राज्य का दर्जा जो है वो इसको दिया गया, ठीक है। ऊपर हमने क्या पढ़ा, चार डिस्ट्रिक्ट है, और बाकी आपको ये याद रखना है कि अगर मान लीजिए सिरमौर है तो किस किस के साथ अटैच होती है, किस किस के साथ जो है वो अटैच नहीं होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी जरूरी है। अच्छा, आगे कुछ और देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश की नदियों के बारे में तो आपको पता ही है कि हिमाचल प्रदेश में मुख्यतः पांच नदियां बहती है। जब हम नदी वाला चैप्टर करेंगे तो उसको जो है वो फर्दर डिस्कस करेंगे। पांच नदियां बहती है। पांच नदियां कौन कौन सी है आपकी? चिनाब, रावी, व्यास, सतलुज और यमुना। ठीक है, सबसे लंबी नदी यमुना है, मतलब सॉरी सबसे लंबी नदी जो है वो सतलुज है, सबसे छोटी यमुना है, और जल घनत्व के आधार पर सबसे जो आपकी बड़ी नदी है वो चिनाब है। ये हम नदियों वाले चैप्टर में कवर करेंगे। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बता दूं इंपॉर्टेंट, यहाँ से मैं थोड़ा सा रब कर देता हूँ कि अगर आपसे जिला मुख्यालय पूछे जाए, ठीक है, कि जिला मुख्यालय, क्योंकि अब से आपको बेसिक से सब कुछ क्लियर करना है, तो जिला मुख्यालय बाकियों का तो सेम ही होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपका सोलन का सोलन में है, पर कुछ का डिफरेंट है। जैसे सिरमौर की अगर बात करें तो सिरमौर का जिला मुख्यालय है आपका नाहन, ये याद रखिएगा। उसके बाद लाहौल एंड स्पीति का जिला मुख्यालय जो है वो केलांग है, ठीक है। उसके बाद आपका जो है वो ऊना का तो ऊना में ही है, हमीरपुर का हमीरपुर में ही है। कांगड़ा का, कांगड़ा की अगर बात करें तो कांगड़ा का जो है वो आपका धर्मशाला में है, धर्मशाला में, ठीक है। और किन्नौर का कहाँ पर है? किन्नौर का आपका जो है वो रिकोंग पियो में है, रिकोंग पियो। तो ये आपको चार डिफरेंट से थोड़े याद रखने हैं कि नाहन हो गया आपका, सिरमौर का, लाहौल स्पीति का केलांग, कांगड़ा का धर्मशाला और किन्नौर का रिकोंग पियो। बाकी सबका जो है वो सेम ही है, जैसे शिमला का शिमला, मंडी का मंडी, कुल्लू का कुल्लू, ठीक है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि सबसे लोएस्ट ऊंचाई पर जो है वो कौन सा जिला मुख्यालय है, तो वो है आपका ऊना। सबसे लोएस्ट ऊंचाई पर जो है वो जिला मुख्यालय आपका ऊना है, लगभग तीन सौ उनहत्तर मीटर की ऊंचाई पर। और सबसे हाईएस्ट जो है वो कौन सा है, वो है आपका लाहौल स्पीति केलांग, ठीक है। इसकी जो हाइट है लगभग वो है आपकी तीन हज़ार एक सौ पैंसठ मीटर। यही दो क्वेश्चन जो है वो आपको याद रखने हैं, ठीक है। सबसे लोएस्ट हाइट हाइट पर आपका ऊना जिला मुख्यालय है और सबसे हाईएस्ट पर जो है वो आपका लाहौल स्पीति यानी कि जिला मुख्यालय केलोंग है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। तो अब बात करते हैं कुछ MCQs के बारे में। ये बेसिक सा चैप्टर था जो कि पहला आपको पता होना चाहिए, इतनी इसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं वो आइए उनके ऊपर जो है वो एक बार नजर डालते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल निम्नलिखित में से कितना है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रफल के बारे में पूछा गया है। चार आपके पास ऑप्शन यहां पर दिए गए हैं, पचपन हजार दो सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, ठीक है, पचपन हजार छह सौ सतासी किलोमीटर स्क्वायर या फिर कितना। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, ठीक है, ये आंसर सही होगा। अगर आपसे ये पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश के गठन के समय हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितना था, तो वो होगा सताईस हजार एक सौ उनहत्तर किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है, या सताईस हजार वाला। तो ये आपको देखना है कि हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल जो है वो कब का पूछा जा रहा है। अगर तो यहाँ पर गठन लिखा है तो गठन वाला आप यहाँ पर सताईस हजार वाला लगाओगे। अगर प्रेजेंट में हिमाचल प्रदेश का पूछा जा रहा है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, तो वो लगाओगे आप कौन सा, पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, ठीक है जी।
हिमाचल प्रदेश कब मुख्य आयुक्त प्रांत बना था, ये मैंने आपको अभी बताया था, ठीक है। मुख्य आयुक्त प्रांत कब बना था, तो 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त प्रांत बना था, ठीक है। 15 अप्रैल 1948 से लेकर, ये मैंने अभी बताया था, 1948 से लेकर कब तक, इक्यावन तक जो है वो मुख्य आयुक्त रहा, मुख्य आयुक्त। उसके बाद इक्यावन से लेकर आपका छप्पन तक जो है वो पार्ट सी रहा, छप्पन से लेकर इकहत्तर तक जो है वो यूटी रहा। तो ये आपको सारा जो है वो पता होना जरूरी है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कितनी रियासतों को मिलाकर हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया था? ठीक है, तो 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर जो है वो हिमाचल प्रदेश का गठन 1948 में किया गया था। कई बार महासू का पूछ लिया जाता है कि महासू का गठन जो है वो कितनी रियासतों या ठकराइयों को मिलाकर किया गया था, तो 26 जो है वो मिलाई गई थी, तब महासू जिले को जो है वो बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग कितने प्रतिशत जनजातीय क्षेत्र में आता है? ये इंपॉर्टेंट है कि कितना प्रतिशत जो है वो जनजातीय क्षेत्र में आता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है 40%। 40% जो है वो जनजातीय क्षेत्र में आता है हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रफल का। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, तो आपको जो है वो अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले को जम्मू कश्मीर की सीमा स्पर्श करती है? अब यहां पर आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला है, मैंने आपको मैप के थ्रू समझाया था, जिसको जो है वो जम्मू कश्मीर की सीमा टच करती है। तो इसमें से आंसर जो होगा वो होगा आपका चंबा। चंबा प्लस कौन सा था? चंबा प्लस लाहौल स्पीति जो है वो जम्मू कश्मीर से जो है वो टच होते हैं हिमाचल प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट। आ गया समझ? नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश की तिब्बत के साथ लगती अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की लंबाई जो है वो कितनी है? ठीक है, तो इसका जो है ये है आपकी 200 किलोमीटर। ठीक है, इसका आंसर होगा आपका 200 किलोमीटर। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि डिटेल में कवर नहीं किए जाते हैं, तो यहाँ पर MCQs के थ्रू जो है वो उनको कवर किया जा रहा है। ये हो गया आपका क्लियर। नेक्स्ट है आपका, हिमाचल प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत लाहौल स्पीति में आता है? तो ये आपको नायब तहसीलदार में पूछा गया है HPPSC के द्वारा प्री में, तो कितना प्रतिशत आता है? तो ये है आपका 24.85 kilometre square, sorry kilometre square नहीं, यहाँ पर परसेंटेज आएगी, ठीक है, ये प्रिंट में गलत हो गया, परसेंटेज। तो 24% के लगभग जो है वो आपका लाहौल स्पीति का एरिया जो है वो आपका कहाँ पर आता है, मतलब कि पूरे क्षेत्रफल का हिमाचल प्रदेश का वो लाहौल स्पीति में आता है। लाहौल स्पीति आपको पता ही होगा कि जो क्षेत्रफल के हिसाब से जो है वो लाहौल स्पीति सबसे बड़ा है, ठीक है, तो 24.85% के करीब जो है वो प्रतिशत एरिया आपका लाहौल स्पीति में आता है। ये क्वेश्चन नायब तहसीलदार में पूछा गया है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा पंजाब के रोपड़ के साथ लगती है? ये भी प्रीवियस में पूछा गया है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका बिलासपुर। बिलासपुर जिले की सीमा जो है वो रोपड़ के साथ लगती है। अब यहाँ पर एक चीज देखिए, ये है आपका पंजाब, ये रोपड़ यानी कि रूपनगर जिसको बोलते हैं, और ये है आपका बिलासपुर, ठीक है। तो यहाँ पर ये देख रहे होंगे आप ये वाला पार्ट, ठीक है, तो ये अटैच होता है आपका बिलासपुर के साथ, तो ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश की सीमा कितने राज्यों के साथ जुड़ी हुई है? तो हिमाचल प्रदेश की सीमा जो है वो आपकी 5 राज्यों के साथ जुड़ी हुई है, ठीक है। कितनों के साथ जुड़ी हुई है? 5 राज्यों के साथ जो है वो जुड़ी हुई है। कौन कौन से वो आपको अच्छे से पता ही है।
अच्छा, निम्नलिखित युग्मों को आपको देखना है, ठीक है। जिले का नाम है और जिले को स्पर्श करने वाली, मतलब कि कितने जिलों को स्पर्श करती है। सिरमौर स्पर्श करता है शिमला, सोलन, ऊना को, चंबा करता है कांगड़ा, लाहौल स्पीति को, सोलन करता है सिरमौर, शिमला, मंडी और बिलासपुर को, और कुल्लू करता है ऊना, हमीरपुर, मंडी और सोलन को। इनमें से कौन सा जो है वो गलत है आपको बताना है। तो अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे इसी तरीके से क्वेश्चन जो है वो HPPSC भी बना सकता है। तो आप अच्छे से पढ़ोगे तो आपको पता होगा कि जो सिरमौर जिला है उसकी सीमा जो है वो आपकी किसके साथ लगती है, वो लगती है आपकी सिर्फ सिरमौर की, वो शिमला और सोलन के साथ लगती है, ठीक है। शिमला के साथ लगती है और सोलन के साथ लगती है, ऊना के साथ नहीं लगती है। तो फर्स्ट आंसर जो है वो आपका सही होगा, यानी कि ये युग्म जो है वो आपका गलत है, ठीक है जी। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी जिले की सीमा सिरमौर, उत्तराखंड, सोलन और मंडी के साथ लगती है? ये एचएस में पूछा गया है कि कौन सा जो है वो जिला है जिसकी सीमा जो है वो सिरमौर के साथ, फिर आपकी उत्तराखंड के साथ, उसके बाद आपकी सोलन के साथ और फिर मंडी के साथ लगती है। तो इसका आंसर है आपका शिमला, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के गठन के समय निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमाचल प्रदेश का जिला जो है वो नहीं था? तो मैंने आपको बताया महासू था, चंबा था, मंडी था, बिलासपुर नहीं था। बिलासपुर को जो है वो 1954 में जो है वो बनाया गया था, तो बिलासपुर इसका जो है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश हरियाणा राज्य की किस दिशा में स्थित है? अच्छा, क्वेश्चन पढ़ना जो है वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, ये सब इंस्पेक्टर एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया कि हिमाचल प्रदेश हरियाणा राज्य के किस दिशा में स्थित है। हरियाणा को रिलेट करके पूछा गया कि हरियाणा के जो है वो कौन सी दिशा में आपका हिमाचल पड़ता है। तो ये आपका हरियाणा है, तो अगर हरियाणा को यहाँ पर हम एक्सपेंड करें तो ये पूर्व हो गया, ये पश्चिम हो गया, ये उत्तर हो गया और ये दक्षिण हो गया। तो कहाँ पर पड़ता है? उत्तर में पड़ता है। अगर हिमाचल प्रदेश पूछा होता कि हरियाणा हिमाचल प्रदेश की कौन सी दिशा में पड़ता है, तो वो होता आपका दक्षिण। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो इससे बनेंगे, बाकी ज़्यादा क्वेश्चन इससे नहीं बनेंगे, इसी तरीके के बनेंगे। बाकी जैसे जैसे ज़्यादा क्वेश्चन होंगे आपको बता दिया जाएगा। और I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की वीडियो जो है वो कैसी लगी, या फिर कोई चेंजेस आपने करने हैं तो आप जो है वो यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। बाकी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे।